नमस्कार दोस्तों, Shyam classes ringus में आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार एक बार फिर से आपके साथ। और दोस्तों आज आपको बताएंगे employability skill का पेपर जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो अभी आपकी 5 मार्च को जो एग्ज़ाम हुई थी, यानी एमपी यानी मध्य प्रदेश में जो इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से, वहाँ पर फर्स्ट लिख सका लिख रखा सेमेस्टर, ये आपका फर्स्ट ईयर है। तो दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके अभी एग्ज़ाम है यानी 15 मार्च से, वहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन जरूर आ सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना। अगर चैनल को पहली बार देख रहे हो तो अगर चैनल को पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा वक्त खराब न करें। तो देखते हैं दोस्तों पहला क्वेश्चन क्या है, अभी तक कंप्यूटरों की कुल कितनी पीढ़ियाँ अस्तित्व में आ चुकी है? तो बताओ दोस्तों, इसमें आएगा 6। देख चुके हैं तो करेक्ट आंसर 2 नंबर। <coughs> अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, दी गई ईमेल आईडी ये दे रखी है, यानी आपका Rajendra Kumar at Gmail dot com में यूजर आईडी वाले भाग को पहचान दे। तो दोस्तों बताओ इसको किसके अनुसार पहचान दे? तो इसमें ये आपका 4 नंबर है, इसी के अनुसार इसको पहचानते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनपुट आउटपुट साधनों और बाह्य भंडारण माध्यमों को सम्मिलित रूप में क्या कहा जाता है दोस्तों? तो दोस्तों बताओ क्या कहा जाता है कंप्यूटर के बारे में को? तो उसे बोलते हैं पेरीफेरल। क्या बोलते हैं? पेरीफेरल। क्या बोलते हैं? पेरीफेरल, सॉरी पेरीफेरल। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा प्रोग्रामर किसे माना जाता है? तो उसे माना जाता है एंडागो। किसे माना जाता है? एंडागो। काफ़ी अच्छा पेपर है दोस्तों, अच्छे से देखना। अगला ये कंप्यूटर को आंकड़े या आदेश देने के लिए किस प्रकार की युक्ति का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? तो वो होती है आपकी इनपुट युक्ति। क्या होती है? इनपुट डिवाइस। दोस्तों कंप्यूटर के काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो इसकी तैयारी अच्छे से करके जाना यार आप। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के भौतिक अंगों को क्या कहा जाता है? तो कंप्यूटर के भौतिक अंगों को कहते हैं हार्डवेयर। क्या कहते हैं? हार्डवेयर। अगला है सॉफ्टवेयर का अर्थ है, तो सॉफ्टवेयर का अर्थ है स्क्रीन आउटपुट। क्या कहते हैं? Screen output. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जिस टोपोलॉजी, जिस टोपोलॉजी में प्रत्येक कंप्यूटर अगले कंप्यूटर में अगले कंप्यूटर से एवं अंतिम प्रथम कंप्यूटर से जुड़ता है तो उसे क्या कहते हैं? रिंग। क्या कहते हैं? रिंग। करेक्ट आंसर 2 नंबर। अगला क्वेश्चन है, कोई आइकॉन इनमें से किसको व्यक्त करता है? तो वह फाइल को भी करता है, प्रोग्राम को करता है, फोल्डर को, तो सभी, इन सभी को प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के किस भाग द्वारा आंकड़ों को प्रोसेसिंग की जाती है? तो वह आपका ए एल यू के द्वारा प्रोसेसिंग की जाती है। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले कंप्यूटर का नाम क्या था? सबसे पहले कंप्यूटर का क्या नाम था? तो उसे दोस्तों यूनिवेक कंप्यूटर नाम था सबसे पहले वाले कंप्यूटर का।
अगला क्वेश्चन है, किसी नेटवर्क में विभिन्न नोडल्स को आपस में जोड़ने के तरीकों को कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों? टोपोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? टोपोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर पर वीडियो गेम खेलने के लिए प्राय किस युक्ति का उपयोग नहीं किया जाता है? तो दोस्तों वह माइक्रोफोन का उपयोग नहीं करते, आपके कीपैड काम में आता है, जॉयस्टिक काम में आता है, माउस काम में आता है। अगला क्वेश्चन है, डॉट मैट्रिक्स मैट्रिक्स प्रिंटरों द्वारा छपाई किसके माध्यम से की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर आएगा बिंदु के द्वारा इसकी छपाई की जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है? तो आपका एम एस वर्ड, ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है। करेक्ट आंसर दो नंबर। अगला क्वेश्चन है, आठ बिट का समूह कहलाता है, तो क्या कहलाता है दोस्तों? एक बाइट बराबर होता है आठ बिट। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लैंग्वेज ट्रांसलेटर प्रोग्राम है? तो वह कंपाइलर है। क्या है? कम कंपाइलर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किसी विंडो के किसी भाग में संबंधित प्रोग्राम का नाम दिखाया जाता है। किसी विंडो के किस भाग में संबंधित प्रोग्राम का नाम दिखाया जाता है, वो होता है आपका टाइटल बार। क्या होता है? Title bar. अगला क्वेश्चन है, गो जी ओ गो प्रकार के डोमेन नेम का उपयोग किया जाता है, तो वो कहाँ किया जाता है? सरकारी संस्थाओं में हम इसका उपयोग, यानी गवर्नमेंट का उपयोग है तो वहाँ कहाँ, यहाँ सरकारी संस्थाओं में इसका उपयोग किया जाता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी अनिवार्य नहीं है? तो आपकी कैश मेमोरी अनिवार्य नहीं है, रोम रैम ये तो है ही, तो कैश मेमोरी अनिवार्य नहीं है। अगला है, किसी फाइल को एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में ले जाने के लिए आदेशों का कौन सा जोड़ा दिया जाता है? तो आपका कट पेस्ट द्वारा जोड़ा दिया जाता है। अगला है, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में डाटा को स्टोरेज करने की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो वह दोस्तों सबसे छोटी इकाई आपकी क्या है? फाइल, यानी तीन नंबर इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आकार के अनुसार सबसे छोटा कंप्यूटर कौन सा है? तो आकार के अनुसार सबसे छोटा कंप्यूटर आपका माइक्रो कंप्यूटर है, आकार के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस कंट्रोल बटन का प्रयोग विंडो को उसके पूर्ण पूर्व आकार में लाने में किया जाता है? तो बताओ दोस्तों कौन सा बटन है वो? तो वो आपका होता है रिस्टोर। क्या होता है? रिस्टोर के द्वारा हम वापस उसे पुनः उसी आकार में ला सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपके employability स्किल का, और क्वेश्चन है सही आर्टिकल का चयन करें, यानी हम इनमें से सही आर्टिकल का चयन कैसे, एक क्वेश्चन पूछा है दोस्तों इंग्लिश का, ए बॉय सिंगल खालिस्तान सॉन्ग, तो इसमें आएगा सिंगल के साथ क्या आएगा? ए, तो क्या आएगा? ए, तो करेक्ट आंसर चार नंबर। तो इसी प्रकार दोस्तों आपका employability skill का पेपर हो चुका है। दोस्तों अपना कीमती समय देने के लिए तहे दिल से बहुत से क्वेश्चन एग्जाम पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार आप हमारा सपोर्ट करो, हम इससे भी अच्छी क्लास आपको देते रहेंगे।